हाय फ्रेंड्स, आज हम दिखाएँगे कि कोई भी एच फ़ाइल को हम Artcam में किस तरह से इंपोर्ट करके उसको रिलीफ में कन्वर्ट करते हैं। देख लीजिए। तो पहले हम Artcam में जाके फ़ाइल न्यू मॉडल और इधर साइज़ लेंगे इंची में 24 इंच बाई 24 इंच। फिर इसको मिलीमीटर में यूनिट को सिलेक्ट रख के ओके कर देंगे। फिर विंडोज़ में जाके टाइल वर्टिकली दोनों व्यू देख लेंगे। अभी क्या करना है Artcam लोअर वर्जन जो है उसके लिए रिलीफ इधर से इंपोर्ट थ्री मॉडल और ये जो मॉडल है, इसी से हमें रिलीफ क्रिएट करना है। तो इंपोर्ट करने से ये इस तरह से दिखेगा। देखिए, ये साइड व्यू में दिख रहा है। तो हम इधर सेंटर पे क्लिक कर देंगे। तो ये पेज का सेंटर में चला गया, देख लीजिए, ये सेंटर में चला गया। अभी इसको सीधा करना है। तो सीधा कैसे करेंगे देखिए, इसको सेंटर में रखने के बाद इसका जो वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस को हम 90 डिग्री कर दे रहा हूँ, फिर अप्लाई। देखिए वाई एक्सिस करने से क्या है, इस तरह से ये खड़ा हो गया। अभी एक्स एक्सिस को हम 90 कर रहे हैं, देख लीजिए। देखिए ये ऐसा खड़ा होके एकदम पेज के ऊपर चला गया। अभी सेंटर ये करने से इसका जो बेस है वो ज़ीरो हो गया। अभी इसको जूम करके देख लीजिए, देखा। इसके बाद क्या है, इसको पेस्ट कर देंगे। देखिए आप अभी इसको पेस्ट करने से ये देखिए, ये Artcam के अंदर चला आया और ये रिलीफ में कन्वर्ट हो गया। इसको अभी हम एक्सपोर्ट करेंगे। कैसे? रिलीफ इधर से सेव कंपोजिट, और Artcam रिलीफ में सेव करने से एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है, ये जो दूसरा वाला Artcam का वर्जन में ओपन नहीं होगा। फिर क्या करना है, इसको Artcam 9 रिलीफ करके सेव करना है। इससे क्या होगा, Artcam का कोई भी वर्जन में ये इंपोर्ट हो जाएगा, ओपन भी हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये बात आप समझ गए। तो इस तरह से कोई भी एच फ़ाइल को आप रिलीफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। Thank you friends, best of luck.